दोस्तों आप सभी का स्वागत है Aman Techs YouTube चैनल में। दोस्तों अगर आपके भी Gmail account में आपको इस तरीके का Critical security alert देखने को मिल रहा है तो ऐसे में जो है आपका Gmail account का password जो है किसी को पता चल चुका है, आपकी Gmail आईडी यहाँ पे हैक हो चुकी है। तो ऐसे में जो है अगर आप अपने अकाउंट को सिक्योर करना चाहते हैं और यहाँ पे Critical security alert को यहाँ पे रिमूव करना चाहते हैं, यानी कि अपने अकाउंट को सिक्योर करने के बाद जो है ये ऑप्शन आप किस तरीके से हटा सकते हैं, इस वीडियो में आप ये जानने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में Gmail एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पे आपको प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको अपनी उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है जिसमें कि यहाँ पे सिक्योरिटी अलर्ट आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे जो है आपको मैनेज your Google account का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है तो आप इस पेज पे आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको Critical security alert देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप चेक एक्टिविटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे किस मोबाइल में जो है आपको लॉगिन करने की कोशिश की जा रही है, कहाँ से आपको यहाँ पे हैक करने की कोशिश की जा रही है। तो ऐसे में मान लीजिए कि आपकी Gmail आईडी का किसी को password पता चल चुका है और वो यहाँ पे इसे लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है। तो दोस्तों अब यहाँ पे आप अपने अकाउंट को सिक्योर कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों उसके लिए जो है आपको यहाँ पे बैक आना है और यहाँ पे आपको ऊपर बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, home, personal info, data and privacy, security. तो यहाँ पे आपको सिक्योरिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा Suspicious एक्टिविटी detected एंड यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा password का। तो दोस्तों यहाँ पे आपको password के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। password के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे अपना करंट password एंटर करना है जो कि आपकी Gmail आईडी का अभी password है। तो हम यहाँ पे अपना password एंटर कर लेंगे और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों हमें यहाँ पे अपना password एंटर करने का ऑप्शन मिल जाएगा। हम यहाँ पे अपना न्यू password एंटर कर लेंगे जो कि अब हमें यहाँ पे अपना एक स्ट्रॉन्ग password क्रिएट करना है जिसमें कि हम यहाँ पे capital letter and small letters, special character, numbers सभी को ऐड करके यहाँ पे अपना एक स्ट्रॉन्ग password क्रिएट कर लेंगे। आपको यहाँ पे नीचे password स्ट्रेंथ भी देखने को मिल जाएगी स्ट्रॉन्ग। जैसे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाता है तो जो password आपने न्यू password में एंटर किया है वही आपको कंफर्म न्यू password में एंटर कर देना है और चेंज password के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपका password जो है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं password चेंज सक्सेसफुली। अब आपको यहाँ पे क्लोज के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अब यहाँ पे आपको इसे रिफ्रेश करना है। तो यहाँ पे आपको Critical security issues फाउंड का ऑप्शन अभी भी देखने को मिलेगा। इसे आप कैसे रिमूव कर सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों यहाँ पे उससे पहले जो है आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको रिकवरी फ़ोन, रिकवरी ईमेल का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ पे अपना phone number and recovery email add ज़रूर से कर लीजिए ताकि जब भी आपकी ईमेल आईडी का आपको password भूल जाए तो उसे आप आसानी से फॉरगेट कर पाएँ। एंड उसी के साथ यहाँ पे आपको अपना टू स्टेप वेरिफिकेशन भी ऑन कर लेना है जिससे कि आपके Gmail account की सिक्योरिटी और भी ज्यादा इंक्रीज हो जाती है। दोस्तों चलिए बात करते हैं कि कैसे आप Critical security issues फाउंड को यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है।
और सेटिंग्स में आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा अकाउंट्स एंड बैकअप का, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको मैनेज अकाउंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको अपनी उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है जिसमें कि आपका क्रिटिकल इशू फाउंड हुआ था। एंड जैसे ही आप अपनी उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रिमूव अकाउंट का। दोस्तों अलग-अलग मोबाइल डिवाइसेस में अलग-अलग ऑप्शंस होते हैं। आपको कई बार नीचे थ्री डॉट्स का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आपको रिमूव अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको यहाँ पे रिमूव अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे जैसे ही आप रिमूव कर देंगे तो यहाँ से आपकी Gmail आईडी जो है यहाँ पे रिमूव हो जाएगी। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे आपको अपने मोबाइल में फिर से Gmail एप्लीकेशन में आना है और यहाँ पे प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको ऐड अनदर अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे गूगल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी को एंटर करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड अभी जो आपने न्यू password अपना सेट किया था वो न्यू password आपको यहाँ पे अपना एंटर करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड अगर आपने टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन की है तो आपको यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन को कंप्लीट कर लेना है। एंड उसके बाद टर्म्स एंड सर्विसेज को एग्री कर देना है। सो दोस्तों आपका अकाउंट यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करना है, अपनी उस ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है जो कि अभी आपने लॉगिन की है। एंड उसके बाद फिर से प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करना है और मैनेज your google account के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ से जो है सिक्योरिटी अलर्ट का यहाँ पे ऑप्शन जो है वो यहाँ पे हट जाएगा। इस तरीके से जो है आप यहाँ पे अपने अकाउंट को सिक्योर कर सकते हैं और यहाँ पे सिक्योरिटी अलर्ट के ऑप्शन को भी हटा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। और दोस्तों ये प्रोसेस करने के बाद फिर भी आपका सिक्योरिटी अलर्ट नहीं रिमूव होता है तो इसके ऊपर हमने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, उस प्रोसेस को भी आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, उसका रिप्लाई हम ज़रूर देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.